नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि संजय राउत को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। दरअसल संजय राउत की न्यायिक हिरासत को 21 अक्टूबर के लिए बढ़ा दिया गया है। इसी के साथ ही बता दें कि ED ने उन्हें पात्रा चौल मामले में गिरफ्तार किया है और मनी लॉन्ड्रिंग का मामला उनके ऊपर दर्ज है। इससे पहले सोमवार को राउत को विशेष न्यायाधीश एमजी देशपांडे के समक्ष पेश किया गया था, जहां उनकी हिरासत मंगलवार तक के लिए बढ़ा दी गई थी। उनकी जमानत याचिका पर मंगलवार को सुनवाई की गई। ED ने सोमवार को विशेष अदालत को बताया था कि संजय राउत ने पात्रा चौल पुनर्विकास परियोजना में सक्रिय रूप से काफी ज्यादा इंटरेस्ट लिया था और ध-, और इसी में मनी लॉन्ड्रिंग मामले में उनकी, अ, जो पकड़ है वो देखने को साफ तौर पर मिलती है और ये सब रिकॉर्ड पर भी है। बता दें कि ED ने सोमवार को उत्तरी मुंबई के गोरेगांव में पात्रा चौल के पुनर्विकास में अनियमितताओं से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में स-, राज्यसभा सांसद की जमानत याचिका पर अपनी दलीलें पूरी की थी। इसी के साथ ही पात्रा चौल जमीन घोटाले की शुरुआत साल 2007 से हुई थी। Maharashtra housing and development authority यानी कि MHADA, pravin raut, Guru Ashish construction और housing development and infrastructure limited की मिली भगत से इस घोटाले का होने का आरोप लगाया गया है। बता दें कि 2007 में महाडा ने पात्रा चौल के रीडेवलपमेंट का काम गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन को दिया था। ये कंस्ट्रक्शन गोरेगांव के सिद्धार्थ नगर में होना था। महाडा की 47 एकड़ जमीन में कुल 672 घर बने। रीडेवलपमेंट के बाद गुरु आशीष कंपनी को 3500 से ज्यादा फ्लैट बनाकर देने थे। महाडा के लिए फ्लैट्स बनाने के बाद बची हुई जमीन को प्राइवेट डेवलपर्स को बेचना था। 14 साल के बाद भी कंपनी ने लोगों को फ्लैट बनाकर नहीं दिया। इसी के साथ ही बताते हैं कि आखिर इस घोटाले के साथ संजय राउत का क्या कनेक्शन है। बता दें कि आरोप है कि गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन ने फ्लैट बनाने की बजाय 47 एकड़ जमीन को 8 अलग-अलग बिल्डरों को बेच दिया। इससे कंपनी ने 1034 करोड़ रुपए कमाए हैं। मार्च 2018 में महाडा ने गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई। मामला आर्थिक अपराध विंग को दे दिया गया। ईओडब्ल्यू ने फरवरी 2020 में pravin raut को गिरफ्तार कर लिया। बताया जाता है कि pravin raut sanjay raut का करीबी है और इसी के साथ ही वो एचडीआईएल में सारंग वाधवान और राकेश वाधवान के साथ कंपनी के निर्देशक भी थे। वाधवान बंधु पीएमसी बैंक घोटाले के मुख्य आरोपी भी हैं। pravin raut को कोर्ट ने जमानत तो दे दी, लेकिन पीएमसी बैंक घोटाले के मामले में प्रवीण को ED ने अभी तक गिरफ्तार कर लिया है। इसी के साथ ही देखने को मिला कि कैसे 1034 करोड़ का ये जो मामला है घोटाले का, मनी लॉन्ड्रिंग का, वो सीधे तौर पर संजय राउत को आरोपी रिकॉर्ड में दर्ज कराता है। इसको लेकर के ED ने उन्हें गिरफ्तार किया था मई के महीने में और देखने को मिला था कि जब ED ने उनके घर पर छापेमारी की थी तो कई लाख रुपए कैश भी बरामद हुए थे और इसको लेकर के जब उनके भाई और अन्य लोगों से पूछताछ की गई तो उन्होंने ये कहा कि ये जो पैसे हैं चुनाव प्रचार और जो अयोध्या जाने की जो उनकी योजना थी उसके तहत इन पैसों को रखा गया है। लेकिन सीधे तौर पर यह खुलासा हुआ ED के कि ये जो पैसा है कहीं ना कहीं जो घोटाला हुआ है पात्रा चौल मामले में उससे जुड़ा हुआ बताया गया। देखने को मिला था कि जब संजय राउत की गिरफ्तारी हुई थी तो काफी ज्यादा सियासी संग्राम देखने को मिला था। बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं संजय राउत ने अपने शक्ति प्रदर्शन को भी किया था। इसी के साथ ही उन्होंने बाकायदा मां के हाथों से तिलक लगवा करके वो घर से बाहर निकले थे और ED के दफ्तर पहुंचे थे। और सेम इसी तरीके की चीजें हमें परसों भी देखने को मिली, जैसे मनीष सिसोदिया घर से निकले थे और सीबीआई दफ्तर में पूछताछ के लिए पहुंचे थे। तो कहीं ना कहीं इनका दोनों का कनेक्शन भी जोड़ के दिखाया जा रहा था कि क्या ये दोनों एक दूसरे की नकल कर रहे हैं या फिर ओवर एक्टिंग करते हुए मनीष सिसोदिया देखे गए। फिलहाल अगर महाराष्ट्र की सियासत की बात करें तो जिस तरीके से संजय राउत अभी तक लगातार जेल में हैं, उनकी न्यायिक कस्टडी एक के बाद एक बढ़ती हुई नजर आ रही है। जमानत याचिका फिलहाल 21 अक्टूबर तक के लिए सुनवाई जारी रहेगी, लेकिन 21 अक्टूबर तक के लिए वो फिलहाल न्यायिक हिरासत में रहेंगे। इसी के साथ ही बता दें कि इस मामले को लेकर के काफी ज्यादा समय से कार्रवाई चल रही थी, लेकिन गिरफ्तारी संजय राउत की नहीं हुई थी। 2007 में इस घोटाले को अंजाम दिया गया था। आपको बता दें जब devendra fadnavis महाराष्ट्र के सीएम बने साल 2014 में, तो एक बार फिर से इसकी फाइल को खंगाले गए और इसकी जांच एक बार फिर से शुरू कराई गई, जिसके बाद जो उनके करीबी थे pravin raut, उनकी गिरफ्तारी हुई। धीरे-धीरे ये सिलसिला आगे बढ़ा और एक बार फिर से जब ये जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ी तो संजय राउत तक भी इसके हाथ गए और ED ने संजय राउत पर अपना शिकंजा कसा और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल जिस तरीके से लगातार संजय राउत के, अ, मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है, कोर्ट से लगातार उनको झटका मिल रहा है और वो बाहर नहीं आ पा रहे हैं जेल से, वो जेल में ही बंद है। और इसको लेकर के उनकी पत्नी से भी पूछताछ की गई थी इस मामले में और कहा जा रहा था कि उस, उनकी पत्नी के भी कई सारे प्रॉपर्टीज को जब्त किया गया है, क्योंकि कई सारे अकाउंट से उनकी पत्नी के खाते में बैंक से पैसे आए थे, जिसको लेकर के पूछा गया था कि आखिर इन पैसों का सोर्स क्या है और ये कहां से ट्रांजैक्शंस हुए हैं। तो इन सभी सवालों को लेकर के ED ने पूछताछ किया था। और इधर अगर हम सियासत की बात करें, अगर हम Shiv sena पार्टी की बात करें तो वो भी दो टुकड़ों में बटी हुई नजर आ रही है। एक गुट जो है वो Shiv sena का उद्धव ठाकरे है, तो दूसरा गुट Shiv sena का Eknath Shinde का है। कहीं ना कहीं अगर सियासी तौर पर देखा जाए तो जितने भी सियासीदार हैं, चाहे फिर हम Amit Shah की बात करें या फिर अन्य पार्टियों की बात करें, तो वो Eknath Shinde गुट को ही असली Shiv sena मान रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर भविष्य में भी चुनाव लड़ते हैं तो हम Eknath Shinde गुट को ही तवज्जो देंगे, क्योंकि वही असली Shiv sena है और वही बाला साहब ठाकरे के विचारों पर चल रही है। इसी के साथ ही अगर उद्धव ठाकरे की बात की जाए तो फिलहाल उद्धव ठाकरे की ओर से ऐसी कोई प्रतिक्रिया सामने आते हुए नहीं दिखाई दे रही है और ना तो संजय राउत को लेकर के अभी भी कोई बयान या फिर कोई भी चीजें उनकी ओर से देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि देखने को मिला था कि जब मई में तख्ता पलट हुआ था वहां पर और उद्धव ठाकरे ने सीएम पद से इस्तीफा दिया था, तब संजय राउत कहीं ना कहीं आरोप लगाते हुए दिखाई दिए थे और उन्होंने सीधे तौर पर चुनौती भी दी थी Eknath Shinde और उनके गुट को। लेकिन देखने को मिला कि Eknath Shinde आज के समय में महाराष्ट्र के सीएम हैं और Sanjay Raut jail के अंदर बंद है और लगातार उनकी न्यायिक हिरासत भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। उन्हें कोई भी राहत कानून से मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। इसी के साथ ही लगातार ED इस मामले को लेकर के एक्शन के मोड में है और पात्रा चौल मामले में जो भी घोटाला हुआ है एक हज़ार चौंतीस करोड़ का, उसका लगातार संज्ञान लेते हुए दिखाई दे रही है, जहां उनके करीबियों की पहले ही गिरफ्तारी हो चुकी है, तो संजय राउत भी अब हिरासत में है। इसी के साथ ही इन सारी ही चीजों को लेकर के सियासी संग्राम मचा हुआ है। लगातार जो पार्टियां हैं जिन्होंने करप्शन किया है, जितने भी लीडर्स हैं उनके नाम सामने आ रहे हैं। इसी के साथ ही उन पर गिरफ्तारियां भी हो रही है। सेंट्रल एजेंसीज की बात करें तो चाहे वो सीबीआई हो, ED हो या फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो, सभी अपनी अपनी कार्रवाई कर रही है। सभी लगातार भ्रष्टाचार को लेकर के एक्शन के मोड में नजर आ रही है। हर बड़ी से बड़ी पार्टी के नेताओं के साथ पूछताछ किया जा रहा है, उनकी प्रॉपर्टीज को जब्त किया जा रहा है और वहां पर रेड की जा रही है। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।